Friends, welcome to SSC bootcamp. SSC ने CGL 2022 का Final result जारी कर दिया है। अगर आपने रिजल्ट अब तक नहीं देखा है तो आप एसएससी की वेबसाइट पर जाकर रिजल्ट देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उन सभी बच्चों को कॉन्ग्रेचुलेसन्स जो इस बार सिलेक्ट हुए हैं। आइए अब हम Cutoff को देख लेते हैं, क्योंकि इस बार पैटर्न में भी थोड़ा बदलाव हुआ था और जो वैकेंसीज थी वो भी यूजुअल से थोड़ी ज़्यादा थी, तो इस बार Cutoff में थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिलेगा, तो हम उसी को एनालाइज कर लेते हैं। Cutoff देखने से पहले हम ये देख लेते हैं कि एसएससी ने यहाँ पे लिखा है कि aggregate performance in section 1 and section 2 of paper 1 of tier 2 examination candidate were shortlisted for evaluation of section 3। यानी कि आपके सेक्शन 1 और सेक्शन 2 के परफॉर्मेंस के बेसिस पर आपके सेक्शन 3 के इवेल्युएशन के लिए आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। यानी द जो candidate who did not qualify in section 1 and section 2, अगर आपने सेक्शन 1 और सेक्शन 2 में क्वालिफाई नहीं किया है, अगर आप क्वालिफाइंग मार्क्स भी नहीं ला पाए हैं, तो आपका कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट और DEST को इवेल्युएट भी नहीं किया जाएगा और आप वैसे ही डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। तो अब हम Cutoff देखते हैं कि Cutoff अनरिजर्व कैटेगरी का जो Cutoff रहा है वो रहा है 270, और ये यूजुअल मतलब जितना एक्सपेक्ट किया गया था वही Cutoff रहा है, क्योंकि पेपर थोड़ा आसान बताया था लोगों ने, तो Cutoff जो है जितना एक्सपेक्ट किया गया था उसी के हिसाब से है। EWS का जो Cutoff है वो है 228, तो अनरिजर्व्ड और EWS में एक डिफरेंस, अच्छा खासा डिफरेंस देखने को मिल रहा है। OBC का जो Cutoff रहा है वो रहा है 242 और SC का Cutoff रहा है 213 और ST का Cutoff रहा है 192। तो ये सारे जो है Cutoff रहे हैं, आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से अपना Cutoff चेक कर सकते हैं। इसमें जो अनरिजर्व कैटेगरी के आगे जो स्टार लगा है वो इसलिए है क्योंकि कई जो बच्चे अदर कैटेगरी के हैं उन्होंने अनरिजर्व कैटेगरी के Cutoff को क्लियर कर लिया है। इसमें एसएससी ने बताया है कि ये जो Cutoff है ये नॉर्मलाइज्ड मार्क्स के बाद का Cutoff है, यानी कि आपके रॉ मार्क्स का नहीं है, नॉर्मलाइज्ड मार्क्स को कैलकुलेट करने के बाद ही ये फाइनल Cutoff कैलकुलेट किया गया है। इसमें आगे एसएससी ने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी दी है। अब आप ये देखिए कि यहाँ आप लिखा है कि कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट और डाटा एंट्री टेस्ट ये मैंडेटरी हैं और क्वालिफाइंग इन नेचर हैं, यानी कि इनके मार्क्स इस Cutoff में नहीं जुड़े हैं। फाइनल Cutoff में कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट और डाटा एंट्री टेस्ट के मार्क्स ऐड नहीं किए गए हैं।
इसमें अब आप क्वालिफाइंग मार्क्स और जो मैक्सिमम परसेंटेज एरर जो अलाउ है कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट और डी ई एस टी का, वो देखते हैं। <clears throat> यहाँ पे सेक्शन वन, सेक्शन टू और मॉड्यूल वन। मॉड्यूल वन क्या है? Computer knowledge test of section three. इसके जो क्वालिफाइंग मार्क्स हैं, यानी कि इतने नंबर तो आपको लाने ही होंगे, वरना आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, भले ही आप बाकी सेक्शन में कितने भी मार्क्स लाएं कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये जो कट ऑफ है, क्वालिफाइंग मार्क्स हैं, वो अनरिजर्व्ड के लिए थर्टी परसेंट, ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी के लिए पच्चीस परसेंट और बाकी सभी कैटेगरी के लिए बीस परसेंट था। और जो परसेंटेज अलाउड इन डी ई एस टी, यानी कि टाइपिंग में जो मैक्सिमम परसेंटेज अलाउड है वो अनरिजर्व्ड के लिए बीस परसेंट, जबकि ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस के लिए पच्चीस परसेंट और बाकी सभी कैटेगरीज के लिए तीस परसेंट है। इसमें कमीशन ने बताया कि कंप्यूटर टेस्ट के लिए जो पोस्ट ऐसी हैं जहां पे कंप्यूटर की प्रोफिशिएंसी रिक्वायर्ड है, उन पोस्ट के लिए एसएससी ने कट ऑफ निकाला है कंप्यूटर का। यानी कि कंप्यूटर में अगर आपके मिनिमम अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए अगर आपके सत्ताईस मार्क्स नहीं हैं तो आप इन पोस्ट के लिए जो पोस्ट कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी के लिए रिक्वायर्ड है उन पोस्ट के लिए आप एलिजिबल नहीं होंगे। यानी कि अगर आपको उन पोस्ट के लिए एलिजिबल होना है तो आपको मिनिमम सत्ताईस मार्क्स चाहिए अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए, और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए चौबीस, ओ बी सी के लिए भी चौबीस, एस सी एस टी के लिए इक्कीस। तो ये मिनिमम कट ऑफ मार्क्स है जो आपको उन पोस्ट के लिए चाहिए जहाँ पे कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी रिक्वायर्ड है। अब ये पोस्ट कौन सी है ये हम आगे अभी देख लेंगे, डिस्कस कर लेंगे। इसके बाद जो टाइपिंग में एरर अलाउड है उसका जो कट ऑफ जो कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी पोस्ट के लिए रिक्वायर्ड है वो अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए पाँच परसेंट है, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए सात परसेंट अलाउड है, ओ बी सी के लिए भी सात परसेंट है और एस सी एस टी के लिए भी सात परसेंट है। यानी कि अनरिजर्व्ड के लिए पाँच परसेंट और बाकी सभी कैटेगरीज के लिए सात परसेंट है। इसमें ये तो आपको पता ही होगा कि पेपर का जो पैटर्न है वो क्या रहता है। जो ए ए ओ और ए एस ओ के लिए पेपर होता है उसके लिए सेक्शन वन, सेक्शन टू और फिर पेपर थ्री होता है अलग से, और जे एस ओ के लिए पेपर टू होता है, जबकि बाकी अदर पोस्ट के लिए जो पेपर वन है वही काउंट किया जाता है। अब वो पोस्ट जो ये कट ऑफ, ये जो कट ऑफ जिसके लिए एसएससी ने निकाला है, ये किन पोस्ट के लिए एलिजिबल है? वो पोस्ट जो कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी के लिए रिक्वायर्ड है, तो वो पोस्ट कौन सी है? कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी इज मैंडेटरी। तो ये जो पोस्ट है कुछ, इन पोस्ट के लिए कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट रिक्वायर्ड है, मतलब मैंडेटरी है, और इन्हीं के लिए वो कट ऑफ है।
और यहाँ पे एसएससी ने बताया है कि ये जो दो पोस्ट हैं यहाँ पे जो है डीईएसटी का थोड़ा हाई स्टैंडर्ड एसएससी मांगती है, तो ये उसने मेंशन किया हुआ है यहाँ पे। बाकी एसएससी ने जो है नीचे वैकेंसीज़ की जानकारी दी है कि उसने कितनी वैकेंसीज़ मंगाई थी और कितने कैंडिडेट को उसने रिकमेंड किया है। तो ईडब्ल्यूएस के लिए उसने जितनी वैकेंसीज़ मंगाई थी उतने ही कैंडिडेट्स को उसने रिकमेंड किया है, और अनरिजर्व के लिए भी उतने ही कैंडिडेट हैं, सिर्फ एक कैंडिडेट कम है। और ये स्टार उसी बात के लिए है कि जो अदर कैटेगरी के बच्चे हैं वो भी अनरिजर्व में क्वालिफाई हुए हैं। तो इसी प्रकार से आप देख सकते हैं वैकेंसीज़ को। बाकी आगे एसएससी ने इसमें कुछ खास जानकारी नहीं दी है और ये Cutoff पोस्ट के अकॉर्डिंग Cutoff उसने बताया है यहाँ पे, तो वो आप चेक कर सकते हैं दोस्तों। तो एक बार फिर से उन सभी बच्चों को कॉन्ग्रेचुलेसन्स जो इस साल सिलेक्ट हुए हैं, और जो इस साल सिलेक्ट नहीं हो पाए हैं या कुछ अपनी कमी की वजह से चूक गए हैं, कुछ मार्क्स की वजह से चूक गए हैं, वो निराश बिल्कुल ना हो, क्योंकि SSC CGL 2023 अगले एक महीने बाद आने ही वाला है। तो आप अपनी मेहनत को जारी रखें और अपनी इंटेंसिटी को और तेज़ कर दें, और जो कमियां रही हैं पिछले बार उन पर काम करें और उन अपनी वीकनेस को कम करें, उनको हटाने की कोशिश करें और अगली बार आप सिलेक्ट ज़रूर होंगे। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम ऐसा ही क्वालिटी कंटेंट आपके लिए लाते रहेंगे। Thank you दोस्तों।